नमस्कार आप सभी का स्वागत है DRV NEWS में मैं मीघा खाड़े आज काशी विश्वनात धाम के नए परिसर का लोकरपन होना है इसी के चलते PM मोदी अपने संसतिय शेत्र काशी पहुँचे है आईए देखते हैं इसी से जुड़ी आगे की जानकारी क्या है मोदी करीब पौने 11 बजे यहां पहुँचे काशी के ललीता घाट पर मोदी ने गंगा में उतर कर सुय उपासना की यहां से हातों में गंगाजल का कलश लेकर वेग विश्वनात मंदिर पहुँचे है इससे पहले सवा 11 बजे उन्होंने काल भहरव मंदिर में पूजा गी पूजा के बाद वे पैदल ही खिडकिया घाट तक गए यहां से मोदी क्रूज में बैट कर वे ललीता घाट पहुँचे थे काशी में मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट विश्वनात धाम को 800 करोड रुपे से ज्यादा की लगत से बनाया गया है इसमें शदालूओं की सुविदाओं का विशिश ध्यान रखा गया है प्राचीन मंदिर के मुल स्वरूप को बनाये रखते हुए 5,27,000 वर्ग फीट से ज्यादा शेत्र को विक्सित किया गया है श्रीकाशी विश्वनात मंदिर का शेत्र फल पहले 3,000 वर्ग फीट था लगबक 400 करोड रुपे की लागत से मंदिर के आसपास की 300 से ज्यादा बिल्डिंग को खरीदा गया इसके बाद 5,000,000 वर्ग फीट से ज्यादा जमीन में लगबक 400 करोड रुपे से ज्यादा की लगद से निर्मान किया गया हाला कि निर्मान कार्य अभी भी जारी है इसमें प्रमुक रूप से गंगा व्यू गैलरी, मनी करनी का, जलासन और ललीता घाट से धाम आने के लिए प्रवेश द्वार और रास्ता बनाने का काम है गौरतलब है कि धाम के लिए खरीदे गए भाउनों को नश्ट करने के दौरान 40 से अधिक मंदिर मिले उन्हें विश्वनात धाम प्रोजेक्ट के तहट नए सीरे से संवरशित किया गया है DRV News में बस अभी के लिए इतना ही DRV News चानल को सब्सक्राइब कीजिए इस पे कमेंट इसे लाइक और शेर करना बिलकुल ना भूलिए मुझे और मेरी पूरी टीम को दिजे इजासत धन्यवाद